आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में हमसे बोल रहा है कि earthworm के अंदर कौन सा ऐसा स्ट्रक्चर है जो कि हार्मोन सिक्रीट करने के केपेबल है, ठीक है। और चार हमें earthworm के अंदर पाए जाने वाले स्ट्रक्चर्स के नाम ऑप्शंस में गिवन है। तो सबसे पहला ऑप्शन देख लेते हैं, नर्व कॉर्ड दिया हुआ है, नर्व कॉर्ड और हमें यहाँ पे सेरिब्रल गैंग्लिया दिया हुआ है। ये दोनों ही earthworm की बॉडी में प्रेजेंट होते हैं और ये इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होते हैं नर्वस सिस्टम के। तो इन दोनों की अगर मैं बात करूं तो ये earthworm के अंदर नर्वस सिस्टम के कंपोनेंट होते हैं, ठीक है। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं किन चीज़ों में, लेट्स से यहाँ पे मैं आपको बताती हूँ, एक तो होता है सेंसरी और एक होता है मोटर, क्या इम्पल्सेस, ठीक है। सेंसरी एंड मोटर इम्पल्स जो होते हैं, एंड स्पेसिफिकली earthworm की जब मैं बात करती हूँ तो इनका जो ट्रांसमिशन होता है उसके ट्रांसमिशन के पूरे प्रोसीजर में ये दोनों बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, ठीक है। Transmission of sensory and motor impulses के अंदर ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। कौन कौन? Nerve cord and cerebral ganglia. आगे बढ़ते हैं। अब जब मैं बात करती हूँ यहाँ पे लिम्फ ग्लैंड के सिक्रीशन की, ठीक है, तो यहाँ से शुरू कर लेते हैं। तो ये जो लिम्फ ग्लैंड होते हैं इनका जो सिक्रीशन होता है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किस चीज में, बैक्टीरिया के डिस्ट्रक्शन में, बैक्टीरिया को डिस्ट्रॉय करने के पूरे के पूरे प्रोसेस में, डिस्ट्रक्शन ऑफ बैक्टीरिया, ठीक है। अब बचता है हमारा क्लोरागोजन सेल्स, ठीक है। क्लोरागोजन सेल्स, ये जो हमारे सेल्स होते हैं ये क्या करते हैं, स्टोर करके रखते हैं क्या चीज, ये स्टोर करते हैं एक्स्ट्रा वाला ग्लूकोज, ठीक है। ग्लूकोज, एक्स्ट्रा ग्लूकोज को ये स्टोर करते हैं, किस फॉर्म में करते हैं, एक्स्ट्रा ग्लूकोज ग्लाइकोजन के फॉर्म में ये स्टोर करते हैं और टॉक्सिन्स जो होते हैं उनको न्यूट्रलाइज करने में ये हमें हेल्प करते हैं, ठीक है। हमारे जो टॉक्सिन है यहाँ पे बॉडी के अंदर, इन टॉक्सिन को न्यूट्रलाइज कौन करता है, हमारा ये जो क्लोराजोजन सेल्स जो हमारे हैं ये स्टोर करते हैं ग्लाइकोजन को, एक्स्ट्रा ग्लूकोज को ग्लाइकोजन की फॉर्म में, और हेल्प करते हैं टॉक्सिन्स को न्यूट्रलाइज करने में, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर हमारा आंसर ऑप्शन फोर होगा, क्योंकि यही तो है जो सिक्रीट कर रहे हैं ऐसे हार्मोन्स और वी कैन से ऐसे सिक्रीशंस जो कि टॉक्सिन्स को न्यूट्रलाइज कर रहे हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन फोर जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।